मैं ITBees के ऊपर यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं टेक्निकल यहाँ पे एनालिसिस करूँगा, उसके बाद थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे न्यूज़ के ऊपर भी फोकस करूँगा और आपको बैक हिस्ट्री यहाँ पे बताऊँगा कि पिछले वाला जो डाटा था वो कैसे था और आने वाले दिनों में आपको कहाँ तक यहाँ पे टारगेट मिल सकते हैं IT index के ऊपर। ध्यान रखिए, IT index की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे कोई भी स्टॉक की बात नहीं कर रहा हूँ, ना IT stock की बात कर रहा हूँ, ना पर्टिकुलर कोई भी अदर इंडेक्स के स्टॉक की बात कर रहा हूँ। तो ITBees क्या है वो बेसिक जानकारी आपको होना चाहिए। ITBees आपको पता होना चाहिए इंडिया का one of the best favourite IT index है, उसके ऊपर इसका पैसा लगता है। मतलब मान के चलो आपने ITBees में पैसा इन्वेस्ट किया, मतलब समझ जाना आपका टॉप टेन जो IT stock है उसके ऊपर आपका डायरेक्टली पैसा या इनडायरेक्टली पैसा लग गया, ये समझ लेना। तो इसका एनएससी कोड क्या है, इसका एनएससी कोड है ITBees. इस नाम से आप सर्च करोगे तो ये आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, ये एनएससी कोड है इसका, ये किसका है, निपॉन इंडिया का ये ईटीएफ है। ध्यान में रखिए ईटीएफ है, ये एक्सेस ट्रेडेड फंड, कोई स्टॉक नहीं है। ईटीएफ अलग चीज़ है, स्टॉक अलग चीज़ है और ये इंडेक्स के ऊपर परफॉर्म करता है, ना कि पर्टिकुलर एक कोई स्टॉक के ऊपर। तो स्टॉक के अंदर अलग मूवमेंट हो सकती है, लेकिन इंडेक्स के ऊपर एक अलग मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। ध्यान में रखिए, इंडेक्स समझ लीजिए, इंडेक्स IT index दो परसेंट ऊपर गया तो समझ लेना आपका जो ITBees के ऊपर पैसा लगा है वो भी दो परसेंट अप साइड जाएगा, ये क्लियर है। तो इंडेक्स का जैसा मूवमेंट वैसे इस ईटीएफ का मूवमेंट, तो आपको हमेशा इंडेक्स के ऊपर पैसा लगाना चाहिए। इंडेक्स कभी जीरो होने वाला नहीं है, ये श्योरिटी के याद रखिए। आज के 10 साल पहले भी इंडेक्स था, आज भी इंडेक्स है, आने वाले 50 साल बाद भी इंडेक्स रहेगा। तो इंडेक्स के ऊपर आपको पैसा लगाना चाहिए, ना कि पर्टिकुलर किसी स्टॉक के ऊपर। विप्रो देख लीजिए, आईटी स्टॉक की बात करते हैं, विप्रो यहाँ से 55% से लेके 50% तक करेक्शन हुआ, लेकिन इंडेक्स यहाँ पे देख लीजिए 32% करेक्शन हुआ। एक TCS देख लीजिए, यहाँ पे 30% से ज़्यादा करेक्शन हुआ, वही इंडेक्स यहाँ पे 32% करेक्शन हुआ। तो किसी स्टॉक, किसी पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका रिस्क एंड रिवॉर्ड ज़्यादा रहता है, रिस्क भी ज़्यादा तो आपको रिवॉर्ड भी ज़्यादा मिल सकता है। तो ध्यान में रखिए, आपको पर्टिकुलर किसी स्टॉक के ऊपर इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है और शॉर्ट टर्म में आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करिए। शॉर्ट टर्म में आपको अच्छा खासा आपको प्रॉफिट मिलने वाला है। शॉर्ट टर्म में इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी ऑलरेडी करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से टॉप से देखोगे तो इंडेक्स के ऊपर 35% से करेक्शन कंप्लीट हो चुका है टॉप से। तो यहाँ पे देख लीजिए अभी जो लाइव प्राइस चल रहा है ओनली ट्वेंटी एट रुपीज़ के आसपास प्राइस चल रहा है, ट्वेंटी एट पॉइंट फोर जीरो के आसपास अभी लाइव प्राइस चल रहा है। पिछले वाले काफ़ी दिन से ट्रेडिंग सेशन में देखोगे, लगभग लगभग एक महीने की बात करता हूँ मैं यहाँ पे, तो यहाँ से हाईएस्ट लो लगा था वो twenty seven point seven zero के इसके आसपास यहाँ पे 3 अक्टूबर को लगा था 27.70। वहाँ से देखोगे अभी 70 पैसा अपसाइड अभी मूव कर रहा है।
आने वाले दिनों में इसके अंदर अपसाइड बहुत है, बहुत अपसाइड है। बिल्कुल आप यहाँ पे होल्ड करके चलिए, आने वाले दिनों में यहाँ से बहुत अच्छे टारगेट मिलने वाले हैं। अभी बैक हिस्ट्री चेक करेंगे इंडेक्स के ऊपर कि बैक डाटा कैसे है और आने वाले दिनों में बैक डाटा के बेस के ऊपर फ्यूचर प्रेडिक्शन किया जाएगा कि आईटी सेक्टर पर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। उसके पहले मैं एक न्यूज के ऊपर फोकस करूंगा। सबसे बड़ा न्यूज है आईटी सेक्टर के लिए, वो न्यूज है यूएस मार्केट। तो यूएस मार्केट में बहुत ज़्यादा मंदी चल रही है किसके, आईटी सेक्टर के ऊपर। उसकी वजह से यहाँ पे आईटी सेक्टर के अंदर इंडियन सेक्टर के ऊपर भी गिरावट नजर आ रही है, क्योंकि आईटी सेक्टर ग्लोबली ट्रेड करता है, ना कि इंडियन मार्केट के एक पर्टिकुलर इंडिया लेवल के ऊपर मार्केट ट्रेड करता है। आईटी सेक्टर पूरा ग्लोबली ट्रेड करता है, उसकी वजह से ऐसा नहीं कि यूएस मार्केट के स्टॉक डाउन है, पूरे वर्ल्ड के जितने भी आईटी स्टॉक है वो पूरे के पूरे डाउन है। चाइना का भी आप देख सकते हो, चाइना का भी ईटीएफ इंडिया के अंदर अवेलेबल है, उसके अंदर भी आपको गिरावट नजर आ रही है। ये गिरावट आपको काफ़ी दिन बाद देखने को मिली। कोरोना के बीच में ये करेक्शन आपको 45% तक आपको इंडेक्स के ऊपर देखने को मिला। उसके बाद ये फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ है जहां पे आईटी सेक्टर के अंदर आपको गिरावट नजर आ रही है। ध्यान में रखिए, correction is temporary, rally is permanent. Temporary correction मिलेगा, लेकिन जो रैली चलेगा वो लॉन्ग टर्म तक आपको पैसा देने वाला है। ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको बार-बार नहीं मिलेगी। 10 से लेके 5 साल, 10 साल के बीच में आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी एक बार मिलती है। इतना बड़ा करेक्शन आपको बार-बार नहीं मिलेगा। इन एन एवरेज करेक्शन 10 से लेके 20% करेक्शन आपको हेल्दी करेक्शन बार-बार मिल सकता है, लेकिन इतना बड़ा करेक्शन आपको नहीं मिलेगा। लॉन्ग टर्म होल्ड करना चाहते हो तो हेवी क्वांटिटी के साथ आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। लेवल मैं यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। तो इसकी वजह से यूएस मार्केट की वजह से यहाँ पे इंडियन मार्केट के अंदर डाउन है। वैसे इंडियन मार्केट के जितने भी यहाँ पे स्टॉक है उसके अंदर क्वार्टरली रिजल्ट में कोई दिक्कत नहीं है, फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है और आने वाले दिनों में जैसे जैसे सेंटीमेंट सुधर जाएंगे तो आईटी स्टॉक के अंदर बहुत अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। यहाँ पे आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे ढाई परसेंट की तगड़ी जंप आज के ट्रेडिंग सेशन में आपको यहाँ पे आईटी इंडेक्स के ऊपर देखने को मिला। इंडेक्स का चार्ट लगा है, इंडेक्स के चार्ट के बेस के ऊपर समझाऊंगा कि यहाँ से कितना परसेंट का करेक्शन हो गया है और आने वाले दिनों में यहाँ से रैली कितना परसेंट दे सकता है। तो यहाँ से देख लीजिए, मैं मेजरमेंट करता हूँ तो टॉप से देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे तैंतीस थर्टी थ्री परसेंट का करेक्शन हो चुका है और दस परसेंट करेक्शन होता है तो मैक्सिमम में चालीस परसेंट तक हो सकता है। तो ये चौबीस हज़ार तक लेवल मैक्सिमम लेवल है। यहाँ से थर्टी टू परसेंट हो गया और आठ परसेंट करेक्शन हो गया तो आपको चौबीस हज़ार तक लेवल मिलेगा। ये मैक्सिमम करेक्शन हो सकता है। और इसके पहले की रैली चली वो देख लीजिए, यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से रैली चली थी और हाईएस्ट रेजिस्टेंस तक देख लीजिए दो सौ पचास परसेंट की रैली आपको यहाँ पे देखने को मिला आईटी इंडेक्स के ऊपर। तो यहाँ से देख लीजिए मार्केट ऐसे ही जाता है। तो अभी यहाँ पे ट्वेंटी एट रुपीज़ के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से हम डबल टारगेट मान के चलते हैं तो आराम से यहाँ पे साठ रुपये का पहला टारगेट रहेगा और सेकंड टारगेट यहाँ पे हंड्रेड का रहेगा। किसी को हंड्रेड के टारगेट के साथ होल्ड करना है तो बिल्कुल होल्ड कर सकते हो। आने वाले तीन साल बाद आपको ये टारगेट मिलेगा, पहला टारगेट साठ और नेक्स्ट टारगेट हंड्रेड का।
हंड्रेड का टारगेट आपके लिए पाँच साल का रहेगा। तीन साल के लिए टारगेट यहाँ पे साठ रुपये तक आपको ITBees के ऊपर देखने को मिल सकता है। कोरोना के बीच में कितना परसेंट हुआ ये देख लीजिए। कोरोना के बीच में देख लीजिए, यहाँ से जो गिरावट आई थी ऑलमोस्ट यहाँ पे पैंतीस परसेंट की करेक्शन कोरोना के बीच में हुआ था। तो इन एन एवरेज मैं कैलकुलेट करता हूँ, यहाँ से जो करेक्शन है वो पैंतीस से लेकर चालीस परसेंट तक आपको मिलेगा। उससे ज़्यादा करेक्शन आपको IT sector के ऊपर नहीं मिलने वाला है। और जो करेक्शन था अभी thirty two percent correction complete हो चुका है। बिल्कुल यहाँ से बाय करके चलना स्टार्ट कर दीजिए। जो अट्ठाईस रुपये के आसपास है बिल्कुल आप सीएमपी रेट से बाय करके चलिए। नेक्स्ट बाइंग आपको ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ के आसपास करना है। ये दोनों लेवल बाय होता है। तीन साल का टारगेट यहाँ से साठ रुपये का रहेगा, सिक्सटी रुपीज़ का तीन साल का टारगेट। आने वाले पाँच साल का टारगेट है तो हंड्रेड प्लस के टारगेट आपको ITBees के ऊपर देखने को मिलेंगे। डिप के अंदर बाय करने की कोशिश करिए। शॉर्ट टर्म में टारगेट क्या रहेंगे? शॉर्ट टर्म में टारगेट यहाँ से मैं एग्रीगेट फोर्टी परसेंट का पकड़ता हूँ, तो यहाँ से समझ लीजिए फोर्टी परसेंट कितना हो सकता है। तो ITBees के ऊपर हम चलेंगे, वहाँ से मैं बता रहा हूँ फोर्टी परसेंट करेक्शन कितना हो सकता है और आने वाले दिनों में फोर्टी परसेंट करेक्शन आपको कितना रुपये तक हो सकता है वो बताना जरूरी है। तो यहाँ से मैं छब्बीस का मेजरमेंट करता हूँ, छब्बीस रुपये यह आता है और वहाँ से मार्केट बाय होता है और वहाँ से चालीस परसेंट जाता है, तो लगभग लगभग ये थर्टी एट रुपीज़ तक आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। थर्टी एट का टारगेट के साथ बिल्कुल होल्ड करिए। थर्टी सेवन से लेके थर्टी एट का टारगेट यहाँ से शॉर्ट टर्म में ITBees के ऊपर रहेगा। बिल्कुल ये टारगेट आने वाले दिनों में छः से लेकर सात महीने का व्यू है मेरा, उससे ज़्यादा पकड़ लीजिए, कम से कम सात से लेकर नौ महीने तक भी पकड़ लीजिए, लेकिन एक साल के अंदर ये टारगेट आपको अचीव होते हुए मिलेगा। कोई भी निगेटिव सेंटिमेंट सडनली नहीं सुधरते, क्योंकि ये ग्लोबली है तो ग्लोबली मार्केट सुधरने में टाइम लगेगा। ये अपने देश का ही झमेला होता तो जल्दी सुधर भी जाता, लेकिन पूरे वर्ल्ड का है तो कुछ ना कुछ टाइम जरूर देना चाहिए। जब मार्केट के अंदर देख लीजिए लास्ट एक साल से करेक्शन चल रहा है तो यहाँ से छः महीना ऊपर जाने के लिए भी लगेगा। तो ये लेवल याद रखिए, उतना पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, तभी आप मार्केट के अंदर पैसे कमाओगे। कोई भी चीज़ का अच्छा रिटर्न चाहिए शॉर्ट टर्म में तो आपको वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। पैसा इन्वेस्ट करिए, भूल जाइए, लेवल को वॉच करते रहिए, अपना लेवल जरूर आएगा। सिल्वर के अंदर भी देख लीजिए, सिल्वर के अंदर लास्ट सिक्स मंथ से करेक्शन चल रहा है और अभी अच्छी रैली चालू हो गई है। तो मार्केट के अंदर अप एंड डाउन चलता रहता है, पेशेंस रखिए, अच्छे लेवल पे भाव अच्छे लेवल पे खरीदिए, जेन्युइन तरीके से आपको प्रॉफिट होगा। टॉप पे खरीदते हो कोई बात नहीं है, एवरेज के लिए आपके पास कैश होना चाहिए। जब तक आपके पास एवरेज के पास कैश नहीं है तो डिप में बाई करने की कोशिश करिए, पाँच दस परसेंट करेक्शन होने के बाद बाई करिए, तब आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर कंप्लीट एनालिसिस मैंने ITBees के ऊपर बताया। रिगार्डिंग कोई भी डाउट आए कमेंट्स जरूर करिए। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए वो भी मुझे कमेंट्स करिए, जरूर नेक्स्ट वीडियो उस टॉपिक के ऊपर बनाने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।